रीवा के सूफी मस्जिद में इस बार हज यात्रा में जाने वाले लोगों के फॉर्म हरे गए आज सुबे से ही यहाँ पर हज यात्रा में जाने वालों का मेला सा लगा रहा इस बार नियुमों में कुछ शूड़ती गई है 65 साल से जादा उम्र के लोग भी हज यात्रा में जा सकते हैं देखिए हमारी ये खासिपोट रीवा के सूफी मस्जिद में हज यात्रा में जाने वाले लोगों के सुबा से भरे गए फॉर्म खबर लिखे जाने तक लगबग संतावन से जादा लोग फॉर्म भर चुके थे ये सूफी मस्जिद में से आप महमें बोल रहा हूं कि यहां पर हज के फारं भरे जा रहे हैं और इंसालला इस पार अपने हाँ काफी लोग हज के फारं भरे गया है हज के फारं भरे जा रहे हैं यहां पर काफी लोगों ने हज के फारं भरे गया है यहाँ पर आज सुबे से ही आने जाने वाले लोगों का जमगट था हज में जाने का समय आ गया उसकी तयारी के लिए यहाँ पर लगातार लोग आ रहते जा रहते हज की बात हो रही है इसलाम में पाच चीज़े कौन सी है जो जरूरी है सबसे पहले तो ला इलहा इलल्ला मुहम्मद रसुलुल्ला इसलाम का पहला सुतून है उसके बाद रोजा, नमाज, जकात और आखरी में है हज हज, आखरी में है हज, आज बात हज को लेखर होगी आप ठोड़ सका हजना तो बहतर होगा काफी अर्से से आप लगातार हज में जाने वाले जोगों का इंतजाम करते रहे है पिछले बार और इस बार के मुकाबले क्या है खास देखे, पिछले 22 सार से लगातार वहिदून निसा मेमगारें ट्रस्च के तरफ savez हम ये हज में जाने वाले लोगों के फार्म भरते रहे हैं और जब हम 2000 पहली बार कहे थे तो वहां पर हमने देखा कि बहुत से बाहर की कंट्रीज के लोग जो है वो ग्रूप में आते थे और उनका अमीर होता था वो जो दौआ वगरा है वो पड़ते जाता था और सब लोग हज के अरकान को सही तरीके से करना जरूरी है जिस तरीके से आज आप लोगों ने फार्म भरवाए क्या यह माना जाए यहां पर ट्रेनिंग कैम भी लगेगा जैसे ही सासंग की तरफ से जो है लिस्ट जारी होगी कि किन किन लोगों को हज में बुलाया गया है उन लोगों क यहां सुबह से ही लोगों का मिला लगा रहा हैं, लोग क यहां पा फार्म भरते नजर आए, किस तरीके से लोगों की आवाया आ जाई थी हांकर? सुबह से काफी लोग आ रहे थे जिनको हज में जाना है और जो साहब निसाब हैं वो हज में जाना चाहते हैं वो सुबह से यहां आ रहे थे और अपने फॉर्म के वरिफिकेशन करा रहे थे पेपर्स के और उस वरिफिकेशन के बाद उनके फॉर्म भरे गए उसके बाद फि पूरा इंतिजाम एक ही बार में आप लोगों ने एक ही समय में कर डाना अब आगे क्या आगे मलब यहां से पूरे फार्म लगभग भरे जा चुके हैं और आगे जैसे वहां सासन का मार्क दरसन मिलेगा अपनेगा दस तारीक लास देट है इसका मतलब अभी और फार्म भरे जाएंगे बस तारीक लास देट है अभी आप लोगों ने बताया कि आज आप लोगों ने फार्म बर दी है ऑंलाइन फिलब कर दिया है साती आप ने यह भी बताया कि हज में जाना क्यों जरूरी है साती ही यहार ट्रेक्ट के ईंकरoration interaction a. देखें ट्रेनिंग एप में हम जो हज जो कर चुके हैं या जो हमारे समाज के आलिब लोग हैं और ये हज कमेडी के ट्रेनर भी होते हैं जिनको हाजियों को ट्रेनिंग देने की ट्रेनिंग होती है ऐसे लोगों को बुलाते हैं और हज में जाने के लिए कैसे उबरा करना कैस तवाफ करना ये सब पूरी जानकारी दी जाती है तो हमारी टेनी के बाद जब वहाँ जाते हैं तो किसी किस्म की कोई परिशानी नहीं होती है किसी किस्म की कोई भी परिशानी नहीं होती तवाफ कैसे करना है उम्रा कैसे करना है हम लोग इसको इसक्रीन के माद्यम से लोगो बना कर रखेंगे और आगे जो भी अपडेट होंगे वो आप तक पहुंचाने के कोशिस करेंगे आज के लिए बस इतना ही अपने मेजबान जावेद अंसारी को दीजे इसासत